हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप साब आप साब याप ठीक होंगे अपनी प्रिप्रेशन में लगे वे होंगे जिन लोगों ने भी वेडियो नहीं देखी हैं वो देख लें जो भी जेके एससबी के एक्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए वो काफी जादा हेल्फुल रहने वाली हैं ठीक है इसके लावा अगर आप इसकी पीडियाफ लेना चाहते हो ता आप टेलिग्राम चै से और आप हमसे बात भी कर सकते हो ठीक है तो चलिए आज की वीडियो करते हैं शुरू जो की आपके लिए काफी जादा हेल्फूल रहने वाली हैं तो देख लेते हैं question number 31 इससे पहले के 30 question आपको इन दो वीडियो में मिल जाएंगी जिनका link में description में दे दूँगा तो question है ह हमारे पास when did Kashmir became part of Lahore दरबार कश्मीर कब पार्ट बना था Lahore दरबार का sick rule में आपको पताओगा sick rule जो था कब से कब तक रहा था 1819 से लेके 1846 तक ठीक है ये जो है आपका sick rule है जिसमें ruler जो है रंजीत सिंग आफ लाहोर काफी जादा मुशूर रहे हैं ठीक है तो उसके ब कि कश्मीर कब पार्ट बना था Lahore दरबार का sick rule में ये बना था आपका option number be the right answer ये है 1819 ठीक है बढ़ते है next question की तरफ आपको पता होगा ये ट्राइपराइट ट्रीटी किन किन के बीच में तीन लोगों की बढ़ते हैं बढ़ते हैं next question की तरफ ये कब sign हुई थी इसका सही answer है आपका 1838 ठीक है बहुत most important है question ये बढ़ते next question की तरफ who was the founder of dogra dynasty तो बढ़ा simple सा question है लेकिन ये question बार बार जी के SSB में पूछा जा चुका है तो founder कौन है dogra dynasty का ये है आपके महराजा गुलाब सिंग जी तो अगर ये question आप से आजाए कि dogra rule कब से शुरू हुआ था तो आपको पता होना चाहिए ठीक है बढ़ते next question की तरफ when did general जुरावर सिंग जाइन गुलाब सिंग बहुत important question है guys ये ठीक है तो general जुरावर सिंग ने कब जाइन किया था गुलाब सिंग को कि गुलाब सिंग की force में कब general जुरावर सिंग जाइन हुए थे इसका सही answer है 1817 ठीक है बढ़ते है next question की तरफ name the ruler who removed khakaz and bombaz during his rule कौन सा ruler था जिसने khakaz and bombaz को अपने rule में जो है remove किया था ये कौन लोग थे khakaz and bombaz ये वो लोग थे जो आपके अफगान से यहाँ पे कश्मीर में आई थी ठीक है तो वो कौन से ruler थे option number कौन सा सही इनका 36 का सही answer है महराजा गुलाब सिंग option A ठीक है बढ़ते है next question की तरफ who was the founder of dharma trust in जमो कश्मीर तो guys आपको पता होना चाहिए dharma trust कौन से ruler ने जो है found किया था कौन founder रही है इसके तो 37 का option आपको पता होगा answer आपको सही पता होगा तो option number B is the right answer यानि की गुलाब सिंग जी ठीक है बढ़ते हैं question number 38 की तरफ महराजा गुलाब सिंग रूल जमू एंड कश्मीर फराम गुलाब सिंग जी का rule कब से कब तक था यह आपको पता होना चाहिए 1819 से लेके 1844 तक यह रहा सिक रूल और सिक रूल के बाद आया आपका डोगरा रूल तो डोगरा रूल में रूलर में सबसे पहले रूलर आगे गुलाब सिंग जी यानि के 1844 से आपका डोगरा रूल शुरू हो गया तो सी यह options का सही answer है बढ़ते हैं next question की तरफ who constructed the riasi fort तो riasi fort यह question जो है जी के सब्सक्राइब पूछा जा चुका है कि riasi fort किस ने जो है बनाया था तैयार किया था बहुत important question है guys riasi fort किस ने तैयार किया था तो यह थे रिशीपाल राना जी जिन्नोंने riasi fort की construction की थी ठीक है बढ़ते हैं next question की तरफ यह जो इने भी question में आपको दिखा रहा हूँ यह जी के सब्सक्राइब पूछे जा चुके हैं और बार बार आने के इनके chances और बढ़ जाते हैं question number 40 है हमारे पास who completed the ragunath temple guys यहाँ पे आप question ध्यान से पढ़िए जिन लोगों ने पढ़ा होगा रagunath temple का कुछ लोग नाम सुनते हैं तो सीधा गुलाब सिंग जी का नाम ले लेते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पे complete किसने complete कराया तो second ruler जो डूगरा ruler थे उन्होंने complete कराया था तो second ruler कौन है इनमें से गुलाब सिंग, हरी सिंग, परताब सिं तो second ruler जो थे रणबीर सिंग जी जिनोंने complete कराया था रagunath temple को ठीक है तो इसका सही answer है option number D, रणबीर सिंग, बढ़ते हैं next question की दरफ, who among the following ruler was the scholar of Persian and Sanskrit language इनमें से कौन सा ruler है जो Persian भी जानता था ठीक है और Sanskrit भी जानता था, Sanskrit language भी जानता था गुलाब सिंग, हरी सिंग, रणबीर सिंग यह अकबर, तो आपका answer क्या होगा, जल्दी से आप बताओ इसका सही answer क्या हो सकता है आपके recording, ये question JKS भी पूछ सकता है, इ तो यहाँ पे सही answer होगा इसका, महराजा, कौन, हरी सिंग नहीं महराजा, रणबीर, सिंग is the right answer, ठीक है, important question है examination point of view से, बढ़ते हैं next question की तरफ, name the ruler donated an amount of one lakh to set up Punjab University, देनेट लाहूर, इन में से कौन सा ruler है, जिसने एक लाख रपया डोनेट किया था, उस समय पंजाब लाहूर सिंग बनाने के लिए, ठीक है, जो कि उस समय लाहूर में थी, तो आपका answer क्या हो सकते हैं, option देख लेते हैं, रणबीर सिंग, गुलाब परताब सिंग या हरी सिंग, तो इसका सही answer जो है, वो है परताब सिंग, सुरी, यहाँ पर देख लेते हैं इसका सही answer रणबीर सिंग, ठीक है, तो यहाँ पर इसका सही answer जो है, option number A, रणबीर सिंग, ठीक है, क्योंकि ये scholar थे parishion और संस्रेकust के इसी वज़ए से इनका interest ज बढ़ते हैं next question की तरफ name the dogra ruler who abolished export duty on shawl, most important question guys, कौन सा dogra ruler था, जिसने shawl को export करने पर जो duty लगती है, जो tax लगता है, उसको remove किया था, कौन से ruler थे यहां पर, तो गुलाब सिंग, रनबीर सिंग, परताब सिंग या हरी सिंग, तो इसका सही answer क्या है, रनबीर सिंग, यनि कि option number is the right answer, ठीक है, इन्होंने abolish किया था, export duty on shawl, ठीक है, ये क्यों किया था, मैं आपको बता देता हूँ, ये question के, ये इसमें एक बार पूछा जा चुका है, कि export duty shawl पे क्यों remove की गई थी, dogra के दोबारा, ठीक है, ये इसलिए remove की गई थी, export duty, क्योंकि, जब एक farmer या कोई मान के चलो एक shawl तियार करता है, ठीक है, ठीक है, shawl तियार करता है, तो वहाँ पे क्या होता था, जब इसको इस state के बार भीजना पड़ता था, ये shawl, तो इस पे क्या क्या जाता है, tax लगाया जाता था, वो tax government के पास जाता था, it means कि वो tax कौन देता था, वो जो shawl तियार करत करेंगे क्यों कि टेक्स उनको नहीं देना पड़ेगा अगर जितना ज्यादा टेक्स देना पड़ेगा तो उतने कम लोग इंट्रेस्ट रखेंगे उस चीज़ की तरफ तो इसका सही आंसर है रनवीर सिंग बढ़ते हैं नेक्स्ट के तरफ जो कि आज की वीडियो में मैं आरेसपुरा आरेसपुरा जो नाम है वो कौन से रूलर के नाम पर बना है ठीक है आपको बतावगा जो जम्मो वाली साइड से लोग है आरेसपुरा तो यह सिंपल सांसर है यह कैसे में पूछा गया क्वेस्ट है और यह है रनवीर सिंग पूरा ठीक है तो गाइस यह चैनल जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया जिके जॉबस इन्फो तो वो जल से जल इसको सब्सक्राइब कर लें और आप हमें टेलिग्राम पे जुरूर जॉइन कर लेने इसके साथ साथ आप इंस्टा भी इंस्टा पे हमें फालो कर लेना और जो भी आपकी क्वेरी ह होंगी हमें वहाँ पर पूर सकते हैं तो इसका पार्ट फोर जल्दी आने वाला है तो I hope ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी मिलते हैं नए वीडियो में till then bye bye take care